तो हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से एक नए वीडियो पे। अभी के टाइम पे एमोलेड डिस्प्ले का डिमांड जो है ना काफी ज्यादा है और एमोलेड डिस्प्ले का काफी सारा बेनिफिट्स भी है, इसलिए लोग एमोलेड डिस्प्ले वाला फोन को लेना पसंद भी करते हैं। इसीलिए मैंने आपके लिए top five best AMOLED smartphone को सिलेक्ट किया है, जिसे आप खरीद सकते हैं अभी के टाइम पे बारह हजार के अंडर में। इन सभी फोन में एमोलेड डिस्प्ले तो मिलेगा ही, उसके साथ साथ हायर रिफ्रेश रेट भी होगा और इस प्राइस रेंज के हिसाब से पावरफुल प्रोसेसर भी मिलेगा मीडियाटेक हेलियो जी नाइनटी जैसा एंड सिक्सटी फोर मेगापिक्सल तक का कैमरा मिलेगा, बड़ा रैम स्टोरेज होगा, फास्ट चार्जर का सपोर्ट भी मिलेगा। तो कह सकते हैं कि अगर आपको बारह हजार रुपए में एक अच्छा स्मार्टफोन चाहिए या फिर एक अच्छा एमोलेड डिस्प्ले वाला ही स्मार्टफोन चाहिए तो आप इनमें से किसी भी फोन को ले सकते हैं। इन सभी फोन के बारे में पूरी जानकारी आपको डिटेल्स में देंगे, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो चलिए देख लेते हैं आज का वीडियो को।
नंबर पाँच।
अपने लिस्ट के आखिरी नंबर पे आता है इन्फिनिक्स की तरफ से इन्फिनिक्स नोट ट्वेल्व फोर जी। और हाँ, आखिरी नंबर वाले फोन से स्टार्ट कर रहे हैं, घटते घटते एक नंबर तक जाएंगे और इसे में समझने में आपको आसानी होगा कि कौन सा फोन सबसे अच्छा फोन है। खैर, अगर आपको बारह हजार रुपए में एक अच्छा वैल्यू फॉर मनी स्मार्टफोन चाहिए तो यह फोन आपके लिए एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है। तो क्या कुछ इस फोन में मिलेगा, क्या स्पेसिफिकेशन होने वाला है, चलिए जान लेते हैं डिटेल्स में। स्टार्ट करेंगे इस फोन का डिस्प्ले से, तो इनमें सिक्स पॉइंट सेवन इंच का full H D plus AMOLED display मिलेगा, जिसमें वन एट्टी हर्ट्ज का टच सैंपलिंग रेट दिया गया है एंड वन थाउजेंड निट्स का पीक ब्राइटनेस भी मिलेगा और इसके ऊपर कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास थ्री का प्रोटेक्शन भी है। तो डिस्प्ले नो डाउट काफी बढ़िया मिलेगा इस फोन का, जिससे आपको कंटेंट वॉचिंग वगैरह में काफी मजा आएगा। ब्राइटनेस भी काफी ज्यादा है तो सनलाइट वगैरह में आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगा। ये तो हो गया डिस्प्ले। डिस्प्ले नो डाउट काफी बढ़िया मिलेगा। अब बात कर लेते हैं इस फोन का प्रोसेसर का। तो इस फोन में मीडियाटेक हेलियो जी एट्टी एट वाला प्रोसेसर मिलेगा। प्रोसेसर को ज्यादा हैवी तो नहीं कह सकते हैं, बट हाँ दस हजार बारह हजार के प्राइस रेंज के हिसाब से ये प्रोसेसर पावरफुल प्रोसेसर है। अगर आप इस फोन में हल्का फुल्का गेमिंग भी करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। और ढाई लाख प्लस इस फोन का अंतुतु स्कोर भी है, जो कि इस प्राइस रेंज के हिसाब से स्कोर ठीक ठाक स्कोर है। बात की जाए बैटरी का, तो इनमें पांच हजार एमएच का बैटरी मिलेगा, जो कि सपोर्ट करता है थर्टी थ्री वाट का फास्ट चार्जर को। और इस प्राइस पॉइंट के हिसाब से ये चार्जर जो है ना बढ़िया है। बात करेंगे कैमरा का, तो इनमें ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिलेगा। प्राइमरी कैमरा पचास मेगापिक्सल का है, सेकंड कैमरा दो मेगापिक्सल का है जो कि डेप्थ सेंसर है, थर्ड कैमरा एआई लेंस है और सेल्फी कैमरा सोलह मेगापिक्सल का दिया गया है। प्राइमरी कैमरा का वन पॉइंट सिक्स का अपर्चर है और आप रियर एंड फ्रंट कैमरा से टू के तक की वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं थर्टी एफपीएस पर। तो कैमरा भी जो है ना बारह हजार के प्राइस रेंज के हिसाब से नो डाउट बढ़िया मिलेगा। बात करेंगे रैम स्टोरेज का, तो फोर जीबी का रैम एंड सिक्सटी फोर जीबी का इंटरनल स्टोरेज मिलेगा और आप मैक्सिमम पांच सौ बारह जीबी तक का मेमोरी को इसमें लगा सकते हैं। और इसके अलावा ये फोन प्लास्टिक बिल्ड पे ही बना हुआ फोन है, प्लास्टिक का बैक, प्लास्टिक का फ्रेम दिया गया है। बट इस फोन का डिजाइन वगैरह काफी खूबसूरत सा लगता है देखने में, आप अपने हिसाब से देख सकते हैं। एक सौ चौरासी ग्राम इस फोन का वेट है, वेट को लाइट वेट ही कह सकते हैं और एट एम एम का थिकनेस है, जो कि काफी पतला सा फोन है। बिल्ड क्वालिटी वगैरह बढ़िया ही मिलेगा। और कुछ छोटी मोटी फीचर की बात करेंगे तो थ्री पॉइंट फाइव एम एम वाला हेडफोन जैक मिल जाएगा, डेडिकेटेड स्लॉट दिया गया है जिससे आप डबल सिम एंड एक मेमोरी कार्ड को एक साथ लगा सकते हैं। इसमें फेस अनलॉक का सपोर्ट मिलेगा और साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट का सेंसर भी दिया गया है। यूजर इंटरफेस की बात करेंगे तो एक्सओएस टेन के साथ आता है, जो कि एंड्रॉइड इलेवन पर बेस है। तो चलिए अब बात कर लेते हैं आखिरी में इस फोन का प्राइस का। तो, तो ये फोन जो ना कुल दो वेरिएंट में आता है। पहला आता है चार चौसठ, जिसका प्राइस फिलहाल के टाइम पे साढ़े दस हजार रुपया है एंड दूसरा वेरिएंट है छह एक सौ अट्ठाईस, जिसका प्राइस फिलहाल के टाइम पे साढ़े बारह हजार रुपया है। तो अगर आपको अभी के टाइम पे बारह हजार रुपया में एक अच्छा वैल्यू फॉर मनी स्मार्टफोन चाहिए तो नो डाउट यह फोन आपके लिए एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है। खैर, अगर आप इस फोन को लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं, अदरवाइज चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं अपने लिस्ट का अगला फोन का।
नंबर चार।
अपने लिस्ट के फोर्थ नंबर पे आता है मोटो की तरफ से मोटोरोला जी फोर्टी टू। यहाँ ये एक फोर जी फोन है एंड यह फोन फिलहाल के टाइम पे आपको बारह हजार के आसपास में देखने को मिलेगा। सबसे इंटरेस्टिंग बात यह है कि जब ये फोन लॉन्च हुआ था तो चौदह पंद्रह हजार रुपया में मिल रहा था, बट फिलहाल के टाइम पे यह फोन आपको बारह हजार रुपये में मिल जाएगा। तो इस प्राइस रेंज के हिसाब से ये फोन एक अच्छा वैल्यू फॉर मनी स्मार्टफोन बन जाता है। तो क्या कुछ इस फोन में मिलेगा, क्या स्पेसिफिकेशन होने वाला है, चलिए जान लेते हैं डिटेल्स में। स्टार्ट करेंगे बिल्ड क्वालिटी से। तो प्लास्टिक बिल्ड पे बना हुआ ये फोन भी है, प्लास्टिक का बैक, प्लास्टिक का फ्रेम दिया गया है। ये फोन मोटोरोला का फोन है तो आप अपने हिसाब से डिजाइन वगैरह को देख सकते हैं। डिजाइन वगैरह वैसे भी काफी खूबसूरत लगता है देखने में। 8.2 mm का थिकनेस है जो कि काफी पतला सा फोन कह सकते हैं। ये फोन एक अच्छा लाइट वेट फोन भी है क्योंकि 175 ग्राम इस फोन का वेट है। ये चीज काफी बढ़िया है। और कुछ बेसिक फीचर की बात करेंगे तो 3.5 mm वाला हेडफोन जैक मिलेगा। इसमें आप केवल दो ही सिम लगा सकते हैं, एक्स्ट्रा मेमोरी कार्ड लगाने का कोई ऑप्शन नहीं मिलेगा इसमें। इसमें फेस अनलॉक का सपोर्ट मिलेगा और साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट का सेंसर भी दिया गया है। यह फोन स्टॉक एंड्रॉइड के साथ आता है जिससे आपको एक भी ब्लोटवेयर एप्स एड्स नहीं दिखेगा, जो कि रन करता है एंड्रॉइड ट्वेल्व पर। और इसमें वन ईयर का Android update and three year का सिक्योरिटी अपडेट्स मिलेगा। तो चलिए अब बात कर लेते हैं इस फोन का मेन मेन फीचर्स का। तो इस फोन में 6.4 इंच का full HD plus AMOLED display मिलेगा, जिसमें 700 निट्स का पीक ब्राइटनेस मिलेगा एंड 60 हर्ट्ज का स्क्रीन रिफ्रेश रेट भी दिया गया है। ब्राइटनेस ऐसा है कि इससे काम चल जाएगा, जिससे आपको सनलाइट वगैरह में कोई दिक्कत भी नहीं होगा। और वैसे भी एमोलेड डिस्प्ले है तो डिस्प्ले काफी बढ़िया मिलेगा ही। बात करेंगे कैमरा का, तो इनमें ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिलेगा। प्राइमरी कैमरा 50 मेगापिक्सल का है, second camera ultra wide camera है जो कि 8 मेगापिक्सल का है, थर्ड कैमरा 2 मेगापिक्सल का है और सेल्फी कैमरा 16 मेगापिक्सल का दिया गया है। और आप पीछे का कैमरा से टेन एटी पर वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं थर्टी एफपीएस पर एंड सिक्सटी एफपीएस पर। एंड फ्रंट कैमरा से टेन एटी पर वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं केवल थर्टी एफपीएस पर। कैमरा जो है ना इस फोन का बढ़िया ही मिलेगा। बात करेंगे प्रोसेसर का, तो इनमें क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 680 वाला एक फोर जी प्रोसेसर मिलेगा, जो कि यह प्रोसेसर सिक्स नैनोमीटर पर बना हुआ है एंड दो लाख पचास हजार के आसपास इस फोन का अंतुतु स्कोर भी है। और बारह हजार के प्राइस रेंज के हिसाब से स्कोर को बढ़िया ही कह सकते हैं। अगर आप इस फोन में हल्का फुल्का गेमिंग भी करते हैं तो इससे कोई दिक्कत नहीं होगा, आराम से कर सकते हैं। बात करेंगे बैटरी का, तो पांच हजार एमएच का बैटरी मिलेगा जो कि सपोर्ट करता है ट्वेंटी वाट का चार्जर को। और ये चार्जर ऐसा है कि चार्जिंग में हल्का फुल्का टाइम ले सकता है, बट हाँ एक बार चार्ज होने के बाद आपको अच्छा खासा बैकअप भी मिल जाएगा। और बारह हजार के प्राइस रेंज के हिसाब से इस चीज को भी ठीक ठाक ही कह सकते हैं। बात करेंगे रैम स्टोरेज का, तो फोर जीबी का रैम एंड सिक्सटी फोर जीबी का इंटरनल स्टोरेज मिलेगा। तो चलिए आखिरी में बात कर लेते हैं इस फोन का प्राइस का। तो, तो यही फोन जो है ना फिलहाल के टाइम पे आपको मिल जाएगा दस हजार नौ सौ निन्यानवे रुपया में, यानी कि ग्यारह हजार रुपया इस फोन का प्राइस है फिलहाल के टाइम पे। और इस प्राइस रेंज के हिसाब से ये फोन एक अच्छा वैल्यू फॉर मनी स्मार्टफोन बन जाता है। अगर आपको बारह हजार के अंडर में एक अच्छा एमोलेड डिस्प्ले वाला स्मार्टफोन चाहिए तो यह फोन भी आपके लिए एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है। अगर आप इस फोन को भी लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं अपने लिस्ट का अगला फोन का।
नंबर तीन।
अपने लिस्ट के थर्ड नंबर पे मैंने रखा है Redmi Note 11 को। यहाँ फिलहाल के टाइम पे यह फोन भी 12000 के आसपास में ही देखने को मिलेगा। ये फोन थोड़ा सा पुराना जरूर हो गया है, लेकिन अभी के टाइम पे भी यह फोन काफी तगड़ा फीचर के साथ आता है। अगर आपको बारह हजार रुपए में एक अच्छा ऑलराउंडर टाइप का बेस्ट स्मार्टफोन चाहिए तो यह फोन आपके लिए एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है। चलिए देख लेते हैं क्या कुछ इस फोन में मिलेगा, क्या स्पेसिफिकेशन होने वाला है। यह फोन भी पॉलीकार्बोनेट बॉडी के ही साथ आता है, प्लास्टिक का बैक, प्लास्टिक का फ्रेम दिया गया है। एक ग्राम इस फोन का वेट है एंड एट एमएम का थिकनेस है। इस फोन का बिल्ड क्वालिटी एंड डिजाइन वगैरह काफी बढ़िया मिलेगा। इस फोन का वेट भी काफी कम है एंड थिकनेस भी काफी बढ़िया है, तो नो डाउट बिल्ड क्वालिटी वगैरह बढ़िया मिलेगा। कुछ बेसिक फीचर की बात करेंगे तो 3.5 mm वाला हेडफोन जैक मिलेगा। इसमें डेडिकेटेड स्लॉट भी दिया गया है जिससे आप डबल सिम एंड एक मेमोरी कार्ड को एक साथ लगा सकते हैं। फेस अनलॉक का सपोर्ट मिलेगा और साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट का सेंसर भी दिया गया है। यूजर इंटरफेस की बात करेंगे तो एम आई यू आई थर्टीन के साथ आता है जो कि एंड्रॉइड इलेवन पर बेस है। तो चलिए अब बात कर लेते हैं इस फोन का डिस्प्ले का। तो इस फोन में भी 6.4 इंच का full H D plus AMOLED display देखने को मिलेगा, जिसमें 90 हर्ट्ज का screen refresh rate and 1000 nits का पीक ब्राइटनेस दिया गया है और इसके ऊपर कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास थ्री का प्रोटेक्शन मिलेगा। डिस्प्ले इस फोन का काफी बढ़िया मिलेगा जिससे आपको मूवी देखने में या फिर गेमिंग भी करने में काफी मजा आएगा। रहा रिफ्रेश रेट का तो बारह हजार के प्राइस रेंज के हिसाब से 90 हर्ट्ज का स्क्रीन रिफ्रेश रेट बढ़िया है और 1000 निट्स का पीक ब्राइटनेस मिल रहा है, तो ये चीज भी बढ़िया ही है जिससे आपको सनलाइट वगैरह में कोई दिक्कत नहीं होगा। तो डिस्प्ले नो डाउट काफी बढ़िया मिलेगा। अब बात कर लेते हैं इस फोन का कैमरा का। इस फोन में क्वाड रियर कैमरा सेटअप देखने को मिलेगा। प्राइमरी कैमरा 50 मेगापिक्सल का है, second camera ultra wide camera है जो कि 8 मेगापिक्सल का है, थर्ड कैमरा फोर्थ कैमरा दो दो मेगापिक्सल का है जो कि माइक्रो सेंसर और डेप्थ सेंसर है और सेल्फी कैमरा 16 मेगापिक्सल का दिया गया है। और आप इस कैमरा से यानी कि रियर एंड फ्रंट कैमरा से टेन एटी पर वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं थर्टी एफपीएस पर। कैमरा नो डाउट काफी बढ़िया मिलेगा जिससे आप अच्छा खासा फोटोग्राफी वीडियोग्राफी कर सकते हैं, इससे कोई दिक्कत नहीं होने वाला है। अगर आपको एक अच्छा कैमरा वाला स्मार्टफोन भी चाहिए बारह हजार रुपया में तो इसके लिए भी ये फोन आपके लिए एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है। बात करेंगे प्रोसेसर का तो इनमें क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 680 वाला एक फोर जी प्रोसेसर मिलेगा जो कि यह प्रोसेसर सिक्स नैनोमीटर पर बना हुआ है और दो लाख पचहत्तर हजार प्लस इस फोन का अंतुतु स्कोर भी है। चिपसेट को बारह हजार के प्राइस रेंज के हिसाब से पावरफुल कह सकते हैं। अगर आप इस फोन में हल्का फुल्का गेमिंग भी करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। बात करेंगे बैटरी का तो पांच हजार एमएच का बैटरी मिलेगा जो कि सपोर्ट करता है थर्टी थ्री वाट का प्रो फास्ट चार्जर को और ये चार्जर जो है ना आपको बॉक्स के अंदर में ही देखने को मिल जाएगा। तो बात कर लेते हैं इस फोन का रैम स्टोरेज का। तो इस फोन में भी फोर जीबी का रैम एंड सिक्सटी फोर जीबी का इंटरनल स्टोरेज मिलेगा और आप मैक्सिमम पांच सौ बारह जीबी तक का मेमोरी को इसमें लगा सकते हैं और इसमें U F S two point two का स्टोरेज टाइप भी मिलेगा। तो चलिए आखिरी में बात कर लेते हैं इस फोन का प्राइस का। तो ये फोन कुल तीन वेरिएंट में आता है। पहला आता है चार चौसठ जिसका प्राइस फिलहाल के टाइम पे बारह हजार के आसपास में है। इस फोन का और भी वेरिएंट है जिसका प्राइस बारह हजार से ज्यादा है, बट इस फोन का बेस्ट वेरिएंट ही आपके लिए एक अच्छा वैल्यू फॉर मनी स्मार्टफोन हो सकता है। अगर आप चाहे तो इस फोन का और भी वेरिएंट को देख सकते हैं आप अपने हिसाब से। चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं अपने लिस्ट का अगला फोन का।
नंबर दो।
अपने लिस्ट के सेकंड नंबर पे भी आता है रेडमी के ही तरफ से Redmi Note 11 SE and फिलहाल के टाइम पे यह फोन भी 12000 के आसपास में ही देखने को मिलेगा। अगर आपको सुपर एमोलेड डिस्प्ले वाला एक अच्छा वैल्यू फॉर मनी स्मार्टफोन चाहिए अभी के टाइम पे तो नो डाउट यह फोन आपके लिए एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है। तो क्या कुछ इस फोन में मिलेगा, क्या स्पेसिफिकेशन होने वाला है, चलिए जान लेते हैं डिटेल्स में। इस फोन में भी सिक्स पॉइंट फोर इंच का full H D plus super AMOLED display देखने को मिलेगा। इसमें ग्यारह सौ निट्स का पीक ब्राइटनेस दिया गया है जो कि ये चीज काफी ज्यादा है जिससे आपको सनलाइट वगैरह में कोई दिक्कत नहीं होगा। तो डिस्प्ले इस फोन का सुपर एमोलेड डिस्प्ले मिल रहा है तो ये चीज काफी बढ़िया है जिससे आपको मूवी देखने में या फिर गेम भी करने में काफी मजा आएगा। बात करेंगे कैमरा का तो इनमें क्वाड रियर कैमरा सेटअप देखने को मिलेगा। प्राइमरी कैमरा 64 मेगापिक्सल का है, second camera ultra wide camera है जो कि 8 मेगापिक्सल का है, थर्ड कैमरा फोर्थ कैमरा दो दो मेगापिक्सल का है जो कि माइक्रो सेंसर और डेप्थ सेंसर है और सेल्फी कैमरा 13 मेगापिक्सल का दिया गया है। आप पीछे का कैमरा से फोर के तक की वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं थर्टी एफपीएस पर एंड टेन एटी पर वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं थर्टी एफपीएस पर एंड सिक्सटी एफपीएस पर। और बारह हजार के प्राइस रेंज के हिसाब से कैमरा को बढ़िया ही कह सकते हैं। बात करेंगे प्रोसेसर का तो MediaTek Helio G ninety वाला प्रोसेसर मिलेगा। ये प्रोसेसर जो है ना मीडियाटेक हेलियो जी 96 से थोड़ा सा लो है, बट प्रोसेसर ऐसा है कि अगर आप इस फोन में गेमिंग भी करना चाहेंगे तो वो भी कर पाएंगे, इससे कोई दिक्कत नहीं होगा। बात करेंगे बैटरी का, तो पांच हजार एमएच का बैटरी मिलेगा जो कि सपोर्ट करता है थर्टी थ्री वाट का चार्जर को। तो चलिए अब बात कर लेते हैं इस फोन का रैम स्टोरेज का। तो इस फोन में सिक्स जीबी का रैम एंड सिक्सटी फोर GB का इंटरनल स्टोरेज मिलेगा और आप मैक्सिमम पांच सौ बारह जीबी तक का मेमोरी को इसमें लगा सकते हैं। तो इस फोन का प्राइस को बाद में बताएंगे, उससे पहले का डाल लेते हैं इनका जरा फीचर पे भी। और हाँ, उससे पहले इस फोन का बिल्ड क्वालिटी को देख लेते हैं। तो प्लास्टिक बिल्ड पे बना हुआ ये फोन भी है, प्लास्टिक का बैक, प्लास्टिक का फ्रेम दिया गया है। डिजाइन वाला काफी बढ़िया लगता ही है देखने में, आप अपने हिसाब से देख सकते हैं। और ये फोन एक अच्छा लाइट वेट फोन भी है क्योंकि एक सौ अठहत्तर ग्राम इस फोन का वेट है। अगर आपको एक अच्छा लाइट वेट फोन भी चाहिए तो इसके लिए भी ये फोन आपके लिए एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है। एट पॉइंट थ्री एम एम का थिकनेस है जो कि काफी पतला सा फोन कह सकते हैं। और कुछ बेसिक फीचर की बात करेंगे तो थ्री पॉइंट फाइव एम एम वाला हेडफोन जैक मिलेगा, डेडिकेटेड स्लॉट दिया गया है जिससे आप डबल सिम एंड एक मेमोरी कार्ड को एक साथ लगा सकते हैं। इसमें फेस अनलॉक का सपोर्ट मिलेगा और साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट का सेंसर भी दिया गया है। और यूजर इंटरफेस की बात करेंगे तो M I U I twelve point five के साथ आता है जो कि एंड्रॉइड इलेवन पर बेस है। तो फिर चलिए आखिरी में बात कर लेते हैं इस फोन का प्राइस का। तो, तो ये फोन जो है ना फिलहाल के टाइम पे आपको मिल जाएगा ग्यारह हजार नौ सौ निन्यानवे रुपया में। अगर आपको बारह हजार रुपए में एक अच्छा वैल्यू फॉर मनी स्मार्टफोन चाहिए तो आप इस फोन को भी ले सकते हैं। खैर अगर आप इस फोन को भी लेना चाहे तो ले सकते हैं, अदरवाइज चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं अपने लिस्ट का अगला फोन का।
नंबर एक।
अपने लिस्ट का आखिरी एंड सबसे बेस्ट फोन आता है पोको की तरफ से, Poco M four Pro four G। जी हाँ, ये फोन भी फिलहाल के टाइम पे आपको बारह हजार के आसपास में ही देखने को मिलेगा। अगर आपको बारह हजार रुपए में एक अच्छा ऑलराउंडर टाइप का बेस्ट स्मार्टफोन चाहिए तो यह फोन भी आपके लिए एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है। तो क्या कुछ इस फोन में मिलेगा, क्या स्पेसिफिकेशन होने वाला है, चलिए जान लेते हैं डिटेल्स में। स्टार्ट करेंगे इस फोन का बिल्ड क्वालिटी से ही। तो प्लास्टिक बिल्ड पे बना हुआ ये फोन भी है, प्लास्टिक का बैक, प्लास्टिक का फ्रेम दिया गया है। एक सौ उनासी ग्राम इस फोन का वेट है जो कि एक अच्छा लाइट वेट कह सकते हैं। और एट एम एम का थिकनेस है जो कि काफी पतला सा भी फोन है। तो बिल्ड क्वालिटी एंड डिजाइन वगैरह काफी खूबसूरत सा लगता है देखने में। और कुछ बेसिक फीचर की बात कर लेंगे तो थ्री पॉइंट फाइव एम एम वाला हेडफोन जैक मिलेगा, डेडिकेटेड स्लॉट दिया गया है जिससे आप डबल सिम एंड एक मेमोरी कार्ड को एक साथ लगा सकते हैं। इसमें फेस अनलॉक का सपोर्ट मिलेगा और साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट का सेंसर भी दिया गया है। और यूजर इंटरफेस की बात करेंगे तो M I U I thirteen के साथ आता है जो कि एंड्रॉइड इलेवन पर बेस है। तो चलिए अब बात कर रहे हैं इस फोन का मेन मेन फीचर्स का। तो फोन में सिक्स पॉइंट फोर इंच का full H D plus AMOLED display मिलेगा जिसमें नाइनटी हर्ट्ज का स्क्रीन रिफ्रेश रेट दिया गया है एंड सेवन हंड्रेड नीट्स का पीक ब्राइटनेस भी मिलेगा। डिस्प्ले नो डाउट काफी बढ़िया मिलेगा जिससे आपको मूवी देखने में या फिर गेमिंग भी करने में काफी मजा आएगा। और बारह हजार के प्राइस रेंज के हिसाब से रिफ्रेश रेट बढ़िया है, ब्राइटनेस भी ठीक ठाक ही है, इससे काम चल जाएगा जिससे आपको सनलाइट वगैरह में कोई दिक्कत नहीं होगा। खैर ये तो हो गया डिस्प्ले। अब बात कर लेते हैं इस फोन का कैमरा का। तो इस फोन के बैक साइड तीन कैमरा मिलेगा। प्राइमरी कैमरा 64 मेगापिक्सल का है, सेकंड कैमरा 8 मेगापिक्सल का है जो कि अल्ट्रा वाइड कैमरा है, थर्ड कैमरा 2 मेगापिक्सल का है जो कि माइक्रो सेंसर है और सेल्फी कैमरा 16 मेगापिक्सल का दिया गया है। इस फोन के रियर एंड फ्रंट कैमरा से टेन एटी पर वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं थर्टी एफपीएस पर। कैमरा नो डाउट काफी बढ़िया मिलेगा इस फोन का, जिससे आप अच्छा खासा फोटोग्राफी वीडियोग्राफी भी कर सकते हैं। तो बात कर लेते हैं इस फोन का प्रोसेसर का। तो इस फोन में पावरफुल प्रोसेसर मिलेगा। तो इस प्रोसेसर का नाम है मीडियाटेक हेलियो जी वाला, जो कि यह एक फोर प्रोसेसर है एंड यह प्रोसेसर ट्वेल्व नैनोमीटर पर ही बना हुआ है और साढ़े तीन लाख प्लस इस फोन का अंतुतु स्कोर भी है। प्रोसेसर जो है ना नो डाउट काफी पावरफुल है। अगर आप इस फोन में गेमिंग भी करना चाहेंगे तो वो भी कर पाएंगे, इससे कोई दिक्कत नहीं होगा। बात करेंगे बैटरी का तो पांच हजार एमएच का बैटरी मिलेगा जो कि सपोर्ट करता है थर्टी थ्री वाट का चार्जर को और इस प्राइस रेंज के हिसाब से ये चार्जर भी बढ़िया है। बात करेंगे रैम स्टोरेज का तो सिक्स जीबी का रैम एंड सिक्सटी फोर जीबी का इंटरनल स्टोरेज मिलेगा और आप मैक्सिमम वन टीबी तक का मेमोरी को इसमें लगा सकते हैं। तो चलिए अब बात कर लेते हैं आखिरी में इस फोन का प्राइस का। तो, तो ये फोन जो है ना कुल तीन वेरिएंट में आता है। पहला आता है छह चौसठ जिसका प्राइस फिलहाल के टाइम पे बारह हजार रुपया है। दूसरा वेरिएंट है छह एक सौ अट्ठाईस जिसका प्राइस फिलहाल के टाइम पे तेरह हजार रुपया है। और तीसरा वेरिएंट है आठ एक सौ अट्ठाईस जिसका प्राइस फिलहाल के टाइम पे चौदह हजार रुपया है। बट इस फोन का बेस वेरिएंट आपके लिए एक अच्छा वैल्यू फॉर मनी स्मार्टफोन हो सकता है। अदरवाइज आप अपने बजट एंड रिक्वायरमेंट के हिसाब से देख सकते हैं वेरिएंट को। खैर अब आपके पास पांच ऑप्शन है, आप अपने नीड एंड रिक्वायरमेंट के हिसाब से इनमें से किसी भी फोन को ले सकते हैं। ये सभी फोन एक अच्छा वैल्यू फॉर मनी स्मार्टफोन है। तो आज के लिए बस इतना ही। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए और ऐसी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ।